नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका खेती बागवानी के इस नए vedio में। आज हम इस vedio में गेहूं की नवीन उन्नत किस्में और गेहूं की अधिक उपज देने वाली किस्मों के पांच नामों के बारे में बात करने वाले हैं। इनमें सबसे पहला नाम है जे.डब्लू.-1106। यह मध्यम अवधि 115 दिन वाली किस्म है जिसके पौधे सीधे मध्यम ऊंचाई के होते हैं। बीज का आकार सिंचित अवस्था में बड़ा व आकर्षक होता है। शरबती तथा अधिक प्रोटीन युक्त किस्म है जिसकी औसत उपज 40-50 क्विंटल प्रति हेक्टेयर है। दो अमृता एच.आई. 1500 यह शरबती श्रेणी की नवीनतम सूखा निरोधक किस्म है। इसका पौधा अर्ध सीधा तथा ऊंचाई 120-135 सेकंड मी होती है। दाने मध्यम गोल, सुनहरे अंबर रंग एवं चमकदार होते हैं। इसके 1000 दानों का वजन 45-48 ग्राम और बाल आने का समय पिचासी दिन है। फसल पकने की अवधि 125-130 दिन तथा आदर्श परिस्थितियों में 30-35 क्विंटल प्रति हेक्टेयर उपज देती है। तीन स्वर्ण एच.आई. ऋण एक हजार चार सौ उन्यासी समय से बोने हेतु मध्य प्रदेश की उर्वरा भूमियों के लिए शीघ्र पकने वाली गेरुआ निरोधक किस्म है। गेहूं का दाना लंबा, बोल्ड, आकर्षक, शरबती जैसा चमकदार व स्वादिष्ट होता है। इसके 1000 दानों का वजन 45-48 ग्राम होता है। फसल अवधि 110 दिन है। इस किस्म से 2-3 सिंचाइयों से अच्छी उपज ली जा सकती है। गेहूं की लोकप्रिय किस्म के विकल्प के रूप में इसकी खेती की जा सकती है। चार हर्षित एच.आई. 1531 यह सूखा पाला अवरोधी मध्यम बोनी पिछहत्तर नब्बे सेकंड मी ऊंचाई शरबती किस्म है। इसके दाने सुडौल, चमकदार, शरबती एवं रोटी के लिए उत्तम है जिसे सुजाता किस्म के विकल्प के रूप में उगाया जा सकता है। फसल अवधि 115 दिन है तथा एक दो सिंचाई में 40 क्विंटल प्रति हेक्टेयर से अधिक उपज देती है। पाँच मालव शक्ति एच.आई. आठ हजार चार सौ अट्ठानवे यह कम ऊंचाई वाली पिचासी सेकंड मी बोनी कठिया ड्यूरम किस्म है। यह नवंबर दिसंबर तक बोने हेतु उपयुक्त किस्म है। इसका दाना अत्यंत आकर्षक, बड़ा, चमकदार, प्रोटीन व विटामिन ए की मात्रा अधिक, अत्यंत स्वादिष्ट होता है। बेकरी पदार्थ, नूडल्स, सेवैयां, रवा आदि बनाने के लिए उपयुक्त है। बाजार भाव अधिक मिलता है तथा गेहूं निर्यात के लिए उत्तम किस्म है। इसकी बोनी नवंबर से लेकर दिसंबर के द्वितीय सप्ताह तक की जा सकती है। इसकी फसल लोग एक सेकंड पहले तैयार हो जाती है। इससे अच्छी उपज लेने के लिए चार पाँच पानी आवश्यक है। उम्मीद करते हैं दोस्तों ये vedio आपके लिए उपयोगी रहा होगा। vedio देखने के लिए शुक्रिया आपका और अधिक जानकारी के लिए पढ़ते रहिए Khetibagwani डॉट कॉम।